नमस्कार, मैं आस्था, मेरे चैनल vrinderakhi पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ रुद्राक्ष के बारे में कि kitne mukhi rudraksha पहनने से क्या फल मिलता है, क्या लाभ होता है। ये जो जानकारी मैं आपको दे रही हूँ ये शिव पुराण से दे रही हूँ, जो भगवान शिव ने स्वयं माता पार्वती से बातें कही हैं वो मैं आपको बताऊँगी इस वीडियो में। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि हमारे चैनल पर इसी प्रकार की जानकारियाँ हिंदू धर्म से संबंधित, व्रतों त्योहारों से संबंधित जो पौराणिक और प्रमाणिक जानकारियाँ हैं वह दी जाती हैं। मंत्रों के बारे में भी मैं आपको बताती रहती हूँ और बहुत सारे उपाय भी बताती हूँ। तो ऐसी ही जानकारियों के लिए चैनल से जुड़िएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुँचे। तो चलिए अब हम बात करते हैं शिव पुराण के विधेश्वर संहिता के चौबीसवें अध्याय में भगवान शिव ने स्वयं माता पार्वती से ये सारी बातें कही हैं। और ये जो कथा है शिव जी द्वारा माता पार्वती को जो सुनाई गई है, यह कथा सूत जी, शौनक इत्यादि ऋषियों को सुना रहे हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर बताया गया है जो रुद्राक्ष है वह एक मुखी रुद्राक्ष का जो फल लिखा गया है, एक मुख वाला रुद्राक्ष साक्षात शिव ही होता है, वह भुक्ति और मुक्ति को देता है। उसके दर्शन मात्र से ब्रह्म हत्या का विनाश हो जाता है। तो ये है एक मुखी रुद्राक्ष का फल। इसके दर्शन मात्र से ब्रह्म हत्या का पाप दूर हो जाता है और भुक्ति और मुक्ति को देने वाला है। और लिखा है कि जहाँ इसकी पूजा होती है वहाँ से लक्ष्मी कभी दूर नहीं जाती। तो एक मुखी रुद्राक्ष की जहाँ पूजा होती है वहाँ लक्ष्मी निवास करती है, वहाँ से लक्ष्मी कहीं भी दूर नहीं जाती है और उसके सभी मनोरथ पूरे होते हैं। ऐसा यहाँ लिखा है एक मुखी रुद्राक्ष के बारे में। तो बहुत बड़ी जानकारी है ये एक मुखी रुद्राक्ष के बारे में जो प्रमाणित है शिव पुराण में लिखी हुई, वो मैं आपको बता रही हूँ। अब मैं आपको बताती हूँ दो मुखी रुद्राक्ष के बारे में। तो दो मुख वाला देव देवेश सभी कामनाओं को पूरा कर देता है। विशेष करके रुद्राक्ष गौ हत्या के पाप का नाश करता है। जो ये दो मुख वाला रुद्राक्ष है ये गौ हत्या के पाप का भी नाश करता है। तो ये जो रुद्राक्ष है ये विशेष करके रुद्राक्ष गौ हत्या के पाप को दूर करता है, सभी कामनाओं की पूर्ति करता है। अब बात करते हैं तीन मुख वाला रुद्राक्ष। तीन मुखी वाला रुद्राक्ष सभी साधनों को देता है। तो जो यह तीन मुख का जो रुद्राक्ष है इसके बारे में बताया गया है कि सदा सभी साधनों को देता है। जो भी आवश्यकताएं हैं, जो भी साधन हमें चाहिए वह सब प्राप्त होते हैं। उसके प्रभाव से विद्याएं मिलती हैं। अब मैं आपको चार मुख के रुद्राक्ष के बारे में बता रही हूँ। अब इसके बारे में लिखा है कि चार मुख वाला रुद्राक्ष ब्रह्मा स्वरूप है। इसे धारण करने से नर हत्या का पाप समाप्त हो जाता है।
इसके दर्शन और स्पर्श करने से धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो ये जो चार मुख वाला रुद्राक्ष है यह भी बहुत ही अच्छा बताया गया है। ये चारों पुरुषार्थ को प्रदान करती है संसार। तो ये चार मुख वाला रुद्राक्ष भी बहुत ही खास है, इसका प्रभाव भी बहुत ही शक्तिशाली है। इसके दर्शन और स्पर्श से धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की प्राप्ति होती है, ऐसा लिखा गया है। अब बात करते हैं पांच मुख वाले रुद्राक्ष की। पांच मुख वाला रुद्राक्ष स्वयं रुद्रदेव है, यानी यानी भगवान शिव का ही स्वरूप है, रुद्रदेव ही हैं, जो कालाग्नि नाम से प्रसिद्ध हैं, जो कालाग्नि कालाग्नि नाम से प्रसिद्ध हैं। यह सभी कामनाओं को पूर्ण करके भक्तों को मुक्ति प्रदान करते हैं। ये जो जानकारी है ये पांच मुखी रुद्राक्ष के बारे में है। यह सभी भक्तों को मुक्ति प्रदान करने के लिए है। यह स्वयं रुद्रदेव का स्वरूप है पांच मुख वाला रुद्राक्ष। जो पांच मुख वाला रुद्राक्ष है वह और किन पापों को दूर करता है? पांच मुख वाले रुद्राक्ष को धारण करने से जो अभक्ष्य पदार्थों को खा लेने से होने वाले आदि सभी प्रकार के पापों का पंचमुखी रुद्राक्ष उसका जो पाप है नष्ट करता है। जो पंचमुखी रुद्राक्ष है उसे धारण करने से अगर हमने जीवन में कुछ ऐसे वस्तुओं का सेवन किया है जो हमें नहीं खानी चाहिए, मांस मदिरा इत्यादि जैसी चीज़ें, तो उसका जो हमें पाप लगा है वह पाप नष्ट हो जाता है। पंचमुखी रुद्राक्ष के धारण करने का यह भी एक फल बताया गया है। तो अब हम बात करते हैं छह मुख वाला रुद्राक्ष कार्तिकेय का स्वरूप है, स्कंद का स्वरूप है, भगवान शिव के प्रथम पुत्र का स्वरूप है ये जो छह मुख वाला रुद्राक्ष है। इसे दाहिनी भुजा में धारण करने से निसंदेह ब्रह्म हत्या आदि पापों से मुक्ति हो जाती है। हे पार्वती, सात मुख वाला रुद्राक्ष अनंक कहा गया है। अब सात मुख वाले रुद्राक्ष की बात मैं कह रही हूँ। हे देवीशी, उसे धारण करने से दरिद्र भी संपन्न हो जाता है। जो सात मुख वाला रुद्राक्ष है इसे धारण करने से कोई दरिद्र व्यक्ति भी संपन्न हो जाता है, धनी हो जाता है, ऐसा भगवान शिव माता पार्वती से कह रहे हैं। अब बात करते हैं आठ मुख वाला रुद्राक्ष। आठ मुख वाला रुद्राक्ष वसुमूर्ति कहा गया है। यह साक्षात भैरव रूप है। इस आठ मुख वाले रुद्राक्ष को धारण करने से पूर्ण आयु प्राप्त होती है, अर्थात इस जो आठ मुखी वाला रुद्राक्ष है इसे धारण करने से अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता है। व्यक्ति अपनी पूरी आयु जीता है और उसके बीच में अकाल मृत्यु नहीं होती है और मरने के बाद वह शिव ही हो जाता है। अपनी पूरी आयु को जीने के बाद उसे मृत्यु प्राप्त होती है, फिर वह शिव रूप ही हो जाता है, अर्थात शिवलोक की प्राप्ति हो जाती है।
अब बात आती है नौ मुख वाले रुद्राक्ष की। नौ मुख वाले रुद्राक्ष को भैरव तथा कपिल मुनि कहते हैं। उसकी अधिष्ठात्री नवदुर्गा देवी अथवा महेश्वरी हैं। उस रुद्राक्ष को भक्तिपूर्वक बाएं हाथ में धारण करना चाहिए। इससे वह निसंदेह मेरे ही समान सर्वेश्वर हो जाता है। तो ये जो नौ मुख वाला रुद्राक्ष है इसे भैरव या कपिल मुनि कहेंगे और इनकी जो देवी है इस रुद्राक्ष की अधिष्ठात्री देवी जो है उनको नव दुर्गा के रूप में माता को ही कहा गया है, महेश्वरी माता को ही कहा गया है और इसे भक्तिपूर्वक धारण करना चाहिए। इसे धारण करने के लिए कहा गया है बाएं हाथ में। इससे वह निसंदेह ही मेरे ही समान सर्वेश्वर हो जाता है। तो बहुत बड़ी महिमा नौ मुख वाले रुद्राक्ष की। अब हम बात करते हैं दस मुख वाले रुद्राक्ष की। तो भगवान शिव कहते हैं, हे पार्वती, दस मुखी रुद्राक्ष स्वयं जनार्दन देव हैं। हे देवीशी, उसे धारण करने से सभी कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। हे परमेश्वरी, जो ग्यारह मुख वाला रुद्राक्ष होता है उसे धारण करने से वह स्वयं रुद्र हो जाता है। तो जो ग्यारह मुख वाला रुद्राक्ष है उसे धारण करने से स्वयं रुद्र के समान व्यक्ति हो जाता है, ऐसा यहाँ बताया गया है। अब बात करते हैं हम ग्यारह मुख के बाद बारह मुख वाले रुद्राक्ष की। तो बारह मुख वाले रुद्राक्ष को जो सिर में धारण करता है, यानी कि अपने मस्तक पर धारण करता है, वह बारह आदित्यों के समान महिमामय हो जाता है। बारह आदित्यों के समान, जो आदित्यों की बात आती है पुराणों में, तो वह आदित्यों के समान महिमामय हो जाता है। जो तेरह मुख वाला रुद्राक्ष है वह विश्वदेव के समान होता है। उसे धारण करने से मानव सभी कामनाओं को प्राप्त करता है, सौभाग्य की प्राप्ति होती है और उसके घर में प्रतिदिन मंगल होता है। तो ये जो रुद्राक्ष है तेरह मुख वाला, ये मंगल का सूचक है, सौभाग्य की प्राप्ति होती है, सभी कामनाएं पूरी होती हैं और घर में मंगल प्रतिदिन होता रहता है, ऐसा बताया गया है। अब मैं आपको बताती हूँ चौदह मुख वाले रुद्राक्ष के बारे में क्या लिखा हुआ है। चौदह मुख का जो रुद्राक्ष होता है वह परम शिव है। उसे भक्ति पूर्वक सिर में धारण करने से, चौदह मुख वाले रुद्राक्ष की भी बात कही गई है कि सर में धारण करने से सभी पापों का विनाश हो जाता है। और भगवान शिव ने कहा आगे माता पार्वती से कि मुखों के भेद से यह रुद्राक्ष के भेद कह दिए हैं मैंने आपको। तो ये जो जानकारी है रुद्राक्ष को जो पहनना चाहते हैं या पहनते हैं उनके लिए कि kitne mukhi rudraksha को पहनने से क्या फल मिलता है, ये सब बातें मैंने आपको इस वीडियो में विस्तार से बताई है। प्रमाणित जानकारी है जो शिव पुराण से है, जो माता पार्वती को भगवान शिव ने स्वयं कही है बातें, वो मैं आपको इस वीडियो में साथ साथ में पढ़कर इसलिए बता रही थी ताकि आपको भी विश्वास हो और मुझे बताने में भी कोई त्रुटि मुझसे ना हो जाए।
तो इसी प्रकार मैं आपको जानकारियाँ देती रहती हूँ, हिंदू धर्म से संबंधित, व्रतों त्योहारों से संबंधित, मंत्रों के बारे में बताती हूँ, बहुत सारे उपाय भी बताती हूँ। और ये जो सारी जानकारियाँ मैं आपको देती हूँ वह प्रमाणित कोशिश करती हूँ मैं दूँ, जिसका प्रमाण मैं थोड़ा आपको दे सकूँ। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल से जुड़िएगा। तो तब तक के लिए नमस्कार।